Hey guys, welcome back. और second leg time, first leg एक बहुत ही बेहतरीन फिक्सचर था barcelona और manchester united, और ये फिक्सचर ऐसा है जिसका हम बहुत समय से इंतज़ार कर रहे थे और उसकी हम बात करेंगे। सेकंड लेग की ओल्ड ट्रैफर्ड में होगा आज। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ आप लोगों को, समथिंग अमेजिंग हैज़ हैपेंड और थैंक्स टू व्यू स्पोर्ट मुझे मौका मिला सुनील छेत्री सर से बात करने का। यस, uh, मैं, रक्षित भाई और Sunil Sir एक Manchester United versus Barcelona match के प्रीव्यू में ही हमने मतलब डिस्कशन की वहाँ पर, और फैंटेसी स्काउट्स जो हम करते हैं, जहाँ पे हम फैंटेसी टीम बनाते हैं, वो हमने किया। तो आप चेकआउट कीजिए उस वीडियो को, लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको आप बिल्कुल चेकआउट कीजिए। मैंने हर जगह वैसे शेयर कर दिया उसको, अपने Twitter पे, Instagram पे, कम्युनिटी पोस्ट भी डाल दिया यूट्यूब पे, आप चेकआउट कर सकते हैं। अ, अब जो भी कोई कुछ भी बोले, जो मर्जी, <laughs> I think मतलब इससे बड़ा मेरे लिए तो कुछ नहीं है टू बी ऑनेस्ट। अगर मुझे एक living legend like Sunil Sir से बात करने का मौका मिल रहा है, the captain of the Indian football team, और मतलब <laughs> इतनी मतलब भयंकर और इतनी अनबिलीवेबल अपॉर्चुनिटी मिल रही है करने के लिए, तो I think YouTube कर आज, आज लग रहा है कि हाँ यार यूट्यूब किया तो मतलब कुछ अच्छा हो गया फाइनली आज। और थैंक्स टू you guys जो हमको देखते हैं, हमको अप्रिशिएट करते हैं और हमको इस मकाम तक पहुंचाया है कि हमको ये अपॉर्चुनिटी मिल पाई कि Sunil Sir से हम बात कर पाए, रूबरू हो पाए। और आप इमेजिन कर रहे हो, हम पॉडकास्ट करते हैं, हमारे जो भी मतलब भाई लोग आते हैं, हम पॉडकास्ट करते हैं उनके साथ और डिस्कस करते हैं कि क्या हुआ मैच में, कैसे होगा, क्या होगा, क्या टीम सिलेक्शन होगी, जैसे अपन दोस्तों के साथ बात करते हैं, वो मैंने किया सुनील छेत्री सर के साथ। <laughs> मतलब आप समझ रहे हो कितनी, कितनी मतलब अमेजिंग बात है। अब हाथ पैर ठंडे हो गए मेरे, अंदर पसीना आ रहा था, इतनी नर्वसनेस हो रही थी, ओवरवेलम हो गया मैं। लेकिन the amazing person that he is, मुझे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करा दिया उन्होंने। और फिर उसके बाद एक बहुत अच्छी कॉन्वर्सेशन हुई है और मतलब जैसा मैंने कहा उनके साथ फुटबॉल डिस्कस करना एक बहुत बहुत बड़ी बात है। तो आप प्लीज़ उस वीडियो को चेकआउट कीजिए एंड होपफुली इस तरीके की और अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेंगी और ये जो कम्युनिटी हमारी बढ़ रही है ये आगे बढ़ती रहेगी, ना केवल मुझे बट जितने भी यार हमारे भाई लोग काम कर रहे हैं यूट्यूब में और जो भी कंटेंट बना रहे हैं, सबको इसी तरीके की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहे और सब आगे बढ़ते रहें यार। तो थैंक यू, आप लोगों को थैंक यू बोलना चाहता हूँ मैं, आप लोगों की वजह से ही ये मौका मिल पाया मुझे। चलिए गाइस, अब बात करते हैं मैच की। तो मैच बड़ा मज़ेदार होगा, मुझे ऐसा लगता है। थोड़ा सा डिसएडवांटेज में है barcelona, क्यों? पेद्री गावी मिस कर रहे हैं और एक अगर आप barcelona जिस तरीके से खेलती है, अगर, अगर आप देखें the way Barcelona are setup by Xavi, तो दो प्लेयर्स बहुत ज़्यादा पिविटल है जिस तरीके से barcelona फंक्शन करती है स्पेशली उस मिडफील्ड में। अब देखते हैं किस तरीके से जो है वो सेटअप होगा बारसा का इस गेम में, क्या सर्जी रोबर्टो आएंगे टीम में और किस तरीके से फिर मिडफील्ड फंक्शन करती है, क्योंकि जहाँ पर बारसा के कुछ प्लेयर्स मिस कर रहे हैं वहाँ manchester united के कुछ प्लेयर्स आ जाते हैं, जैसे लिसांड्रो मार्टिनेस अवेलेबल हो जाते हैं, साबिट्जर अवेलेबल हो जाते हैं। ऑल्दो मुझे लगता है फ्रेड खेलेंगे, बट उनको एक मैसिव बूस्ट है, प्लस ओल्ड ट्रैफर्ड में मैच हो रहा है, तो आई थिंक वो एक वेव बहुत अच्छी राइड कर रही है man united इस समय, जिस तरीके से डोमिनेशन चल रहा है उनका और जिस तरीके से कॉन्फिडेंस से वो खेल रहे हैं, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं शावी के टीम सिलेक्शन से, ये मेरा ओपिनियन है पर्सनल, कि मुझे ऐसा लगा कि उन्होंने अपने सारे जो प्रायोरिटीज़ हैं और जो सारे जो उन्होंने पत्ते हैं वो खोल दिए हैं। आई थिंक वो ला लीगा को प्रायोरिटी दे रहे हैं, which is fair in my opinion, कोई गलती नहीं है उसमें, क्योंकि मुझे लगता है बारसा के साथ पहले फुल सीजन में ला लीगा जीतना शावी के लिए is a massive massive achievement, given the fact कि इतना ज़्यादा टर्मोइल था, फाइनेंशियल कंडीशन को लेके इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी थी, तो आई डोंट थिंक सो कि बारसा फैंस को बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड होना भी चाहिए अगर barcelona आज नॉकआउट हो जाती है। On the other hand Manchester United के पास एक बहुत अच्छा चांस है तो to get that momentum back. अगर एक सिल्वर वेयर आता है europa league के फॉर्म में, Carling cup, sorry Carabao cup के फाइनल में भी है, वो कार्लिंग कप बोलने की आदत नहीं जाती लीग कप को, उसके फाइनल में भी है, न्यूकासल के अगेंस्ट वो फाइनल होगा, तो दो आपके पास सिल्वर वेयर लाने का मौका है अभी भी, तो अच्छी है, मतलब अपॉर्चुनिटी अच्छी है और मतलब रियलिस्टिक चांस है कि manchester united barcelona, मतलब जो भी ये टाइम में आगे जाता है, it's a realistic chance कि वो जीत सकते हैं europa league. Obviously Europa league में और भी अच्छी अच्छी टीमें बाकी हैं, यूवेंटस है, आर्सेनल है, आयैक्स है, अभी भी हैं कुछ अच्छी अच्छी टीमें बची हैं, लेकिन तब भी मुझे लगता है कि जो भी ये टीम जीतेगी उसका काफ़ी अच्छा चांस होगा आगे तक फाइनल तक जाने का। तो मुझे ऐसा लगता है कि आई थिंक थोड़ा सा प्रैग्मेटिक अगर barcelona खेलती है, क्योंकि जिस तरीके से वो प्रेस कर रही थी manchester united उनको और जिस तरीके से जिस इंटेंसिटी से वो आए थे स्पेशली सेकंड हाफ में, तो मुझे लगता नहीं कि Barcelona without Pedri and Gavi, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स हैं पोजीशन पे और बहुत ज़्यादा क्विकली बॉल को मूव करते हैं मिडफील्ड में, उनके बिना वो सस्टेन कर पाएगी प्रेशर। और जिस तरीके से लास्ट मैच में भी एक गलती हुई मुझे लगता है शावी से कि आपने एल्बा और अलोंसो को खिला दिया लेफ्ट साइड में, जिसकी वजह से मार्कस रैशफोर्ड को इतनी ज़्यादा फ्री फ्रीडम मिल गई उनको करने के लिए जो वो करते हैं। और दोनों ही गोल अगर आप देखेंगे man united के तो राइट साइड से ही आते हैं, तो मुझे लगता है बाल्डे और क्रिस्टेंसन को खिलाना चाहिए इस मैच में। और अगर अराओ चाहे राइट बैक खेले सेंटर बैक खेले, I think he is a fantastic fantastic defender. तो डिफेंसिवली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है क्योंकि मिडफील्ड में आपके पास वो आप आज अश्योरेंस नहीं है। Frenkie de Jong on the other end मुझे लगता है थोड़ा सा डीपर रोल ऑक्यूपाई कर सकते हैं बिकॉज पेड्री गावी दोनों नहीं है, although Busquets will return, but कौन सा होगा वो तीसरा midfielder? I think it will be Sergi Roberto, और कोई ऑप्शन अभी है नहीं barcelona के पास। तो देखते हैं क्या आई थिंक इतना भी आ, मतलब गॉन नहीं है मैच जितना सब कह रहे हैं। हाँ it is heavily stacked in Manchester United's favour, लेकिन एक यार यूरोपियन नाइट होती है, नॉकआउट गेम होता है, उसमें कुछ भी हो सकता है, उसमें फॉर्म और ये सब चीज़ें मुझे लगता है इतना मैटर करती नहीं है। हाँ टैक्टिक्स एक पार्ट प्ले करते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा प्रैक्टिकली भी अप्रोच करते हैं कभी कभी गेम्स को तो आप वहाँ पे रिजल्ट्स निकाल सकते हैं जहाँ पर आप एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। तो ऑब्वियसली सिट बैक करना इज़ नॉट Barcelona's गेम, लेकिन जिस तरीके की क्वालिटी है, फ्रैंकी एक दूर से शॉट मारते हैं, लेवेंडोव्स्की finishes out of nowhere, तो प्रेशर पुट करता है। अगर एक barcelona का अर्ली गोल आ जाए तो प्रेशर आ जाता है Man united पे, बिकॉज जिस तरीके की हाईलाइन वो भी रख रहे थे, रफीनिया को भी बहुत मौके मिल रहे थे फर्स्ट लेग में, लेट्स नॉट फॉरगेट। हाँ Man united का डोमिनेशन था काफ़ी टाइम तक मैच में, लेकिन रफीनिया को भी मौका मिल रहा था उस लाइन को एक्सप्लॉइट करने का, तो आज भी वो चीज़ हो सकती है। बट जैसा मैंने कहा लिसांड्रो मार्टिनेज की वापसी हो जाती है तो Man united का डिफेंस थोड़ा स्ट्रांग हो जाता है, तो उस लिहाज से आप कहेंगे कि हाँ Man united फेवरेट्स है। बट मुझे लगता है थोड़ा सा अगर प्रैग्मेटिक खेल ले बारसा, जो कि हम देखते नहीं है यूजुअली उनसे, लेकिन कभी कभी करना पड़ता है, क्योंकि अगर नॉर्मली जिस तरीके से सेटअप होती है टीम, मुझे लगता है कि मुश्किल होगी barcelona को टू सस्टेन Man united. और जिस फॉर्म में चल रहे हैं मार्कस रैशफोर्ड और जेडन सैंचो भी आप देख सकते हैं, उनका भी कॉन्फिडेंस वापस आ रहा है, और ओल्ड ट्रैफर्ड है, माहौल बहुत अच्छा होगा और एक पूरी मतलब बैकिंग मिलेगी टीम को, और जिस तरीके की परफॉर्मेंस उनकी कैंप नू में थी उससे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस वो लेके आ रहे हैं। But still I think there is a chance, maybe thirty percent chance, seventy thirty in favour of Manchester United, but still there is a chance for Barcelona. तो सब Man united की विन प्रिडिक्ट कर रहे हैं यहाँ पे। तो प्रिडिक्शन की अगर मैं बात करूँ तो मैं थोड़ा सा अलग करता हूँ, मतलब थोड़ा मज़ा आना चाहिए, स्पाइस आना चाहिए लाइफ में। एज अ न्यूट्रल अपन प्रिडिक्ट करेंगे अ वन निल हार्ड फॉट खून पसीने मेहनत वाली विक्ट्री फॉर barcelona. कुछ एक moment of magic and then Barcelona defends for their life, इस तरीके का मैच हो जाए, जो कि मुझे लगता नहीं, that is not the Barca way, but कभी कभी करना पड़ता है ये टू गेट द रिजल्ट्स। तो देखते हैं क्या होता है। आपकी क्या राय है, please do let me know in the comment section. And I think, मतलब ये तो मैंने दिल से कर दी प्रेडिक्शन, बट मुझे लगता है कि Manchester United are massive massive favourites going into this. तो देखते हैं क्या होता है, बाकी मैच में पता चली जाएगा। बहुत ही अच्छा मैच होगा। And please please do make sure कि आप वो व्यू स्पोर्ट पे जो हुआ है डिस्कशन इसी मैच से रिलेटेड रक्षित भाई और सुनील छेत्री सर के साथ, ओ my god, please do check it out, link जो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं। मिलता है आप लोगों से जल्दी, ध्यान रखिए जब तक अपना, टेक केयर एंड पीस।